अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ Real Shami Kabab की recipe, जो बहुत ही रेसेदार बन के तैयार होती है और बहुत टेस्टी बन के तैयार होती है। तो इसे आप वीडियो में देखेंगे किस तरीके से मैंने बनाया है कि ये इतनी रेसेदार और टेस्टी बन के तैयार हुई है। बिल्कुल आप इस तरीके से बनाएंगे जैसे हमने बनाया है, बहुत अच्छी बन के तैयार होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने डेढ़ के जी मीट लिया है, ज़्यादा क्वांटिटी में मैं बना रही हूँ। और डेढ़ के जी के लिए एक कप मैंने चना दाल लिया है। एक से डेढ़ के जी में आप एक कप चना दाल डाल सकते हैं। साबुत मसालों मैंने लिया है दालचीनी, लौंग, इलायची, धनिया साबुत और लाल मिर्च, जीरा और तेज़पत्ता लिया है। और गोश्त को धोने के बाद हम कुकर में डाल देंगे और डाल के चने दाल को भी धो के इसमें हम डाल देंगे कुकर में। और इसमें एक बड़े साइज़ के प्याज को मैंने ऐसे लंबे स्लाइस में काट लिया, वो भी इसमें हम डाल देंगे। और एक चम्मच मैंने अदरक का पेस्ट डाला है और एक चम्मच दो चम्मच हम इसमें लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। आप यहाँ साबुत भी डाल सकते हैं छील के। और जो हमने पाउडर मसाले दिखाए थे उसको हमने पीस लिया है सूखा ही, वो भी इसमें डाल देंगे। ये बहुत ही खुशबूदार मसाला बन के तैयार होता है। और इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच नमक, छोटा सा चम्मच है और क्वांटिटी ज़्यादा है तो कम अगर होगा तो थोड़ा सा हम फिर बाद में डाल देंगे नमक, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और एक चौथाई चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें काली मिर्च पाउडर, क्योंकि साबुत मेरे पास काली मिर्च नहीं था तो पाउडर यहाँ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। और अभी एक गिलास पानी हमने डाला है इसमें और एक गिलास अभी और पानी लगेगा। इतना पानी डालना है कि जो गोश्त है वो इसमें उसके लेवल का पानी हो जाए, तो इतना हमें डालना है। और एक बार अच्छे से मिला देते हैं और मिक्स हो गया है। अब ढक्कन लगा के इसको गैस पे हम चढ़ा देंगे। चार सीटी लगा लेंगे हाई फ्लेम पे, फिर इसके फ्लेम को हम स्लो कर देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद हमने खोला है, देखिए दाल अच्छे से गल गया है और गोश्त भी अच्छे से गल गया है। तो ऐसे एक मथनी लेंगे जिससे हम दाल मथते हैं, तो वैसा लेके इस तरीके से अब इसमें पानी है तो आंच पे ही इसको ऐसे ऐसे मसलना है ताकि इसके सारे रेसे अलग अलग हो जाए, जिससे हमारे kabab रेसेदार बन के तैयार होंगे। अगर जार में आप पीसेंगे ना तो बहुत बारीक हो जाएगा, तो रेसेदार बन के नहीं तैयार होगा। तो इसलिए हमने मथनी से इसको मथ लिया है। ठंडा करने के बाद मैं दिखा रही हूँ, छोटा सा गमला है, इसमें लगभग एक गमला हुआ है, लेकिन अभी मुझे इतना नहीं बनाना है, तो जितना अभी हमें ज़रूरत है उतना मैंने निकाल लिया है। इसमें एक चम्मच मैंने चाट मसाला पाउडर डाल दिया, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, क्योंकि पाउडर मसालों में भी हमने डाला है लाल मिर्च। और इसमें बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए दो चम्मच इसमें हम नारियल का बुरादा डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो नारियल का बुरादा ज़रूर डाल के और बनाइएगा, बहुत अच्छा लगता है। बारीक काट के मैंने दो प्याज इसमें बारीक चॉप करके डाल दिया है, हरा।
हरे मसालों में पुदीना के पत्ती को मैंने बारीक काटा है, हरी मिर्च को चार हरी मिर्च को चॉप कर लिया है, वो भी इसमें डाल देंगे। एक मुट्ठी भर के धनिया पत्ती ये इसमें डाल देते हैं हम। एक अंडा डाल देंगे जिससे इसमें बाइंडिंग अच्छी होगी। और थोड़ा सा हल्का सा नमक कम था तो एक चम्मच और मैंने नमक डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे हम और मिक्स करके हाथों पे इस तरीके से लेंगे और जितना बड़ा बड़ा kabab बनाना है चारों तरफ से दबाते हुए चिकना करके हम इसका शेप दे देंगे गोल। और इस तरीके से बना के हम किसी प्लेट में रखते जाएंगे। तो एक बन के तैयार हो गया है ऐसे। और इसी तरीके से मैं अभी चार बना लेती हूँ। तो चार मैंने बना लिया है। चलिए अब इसे हम सेलो फ्राई कर लेते हैं। तो पैन में मैंने तेल डाल दिया है, ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा मीडियम फ्लेम पे तो चारों टिक्कियों को डाल के हम इसे फ्राई करेंगे। पाँच से दस मिनट लगेगा फ्राई करने में, क्योंकि ऑलरेडी ये पहले से सब कुछ पके हुए हैं। हल्का सा इस पर गोल्डन कलर हमें बस उतना इसे फ्राई करना है। तो जब एक तरफ से सिक जाए तो दूसरे तरफ हम पलट के इसे दूसरे साइड भी गोल्डन कलर का फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद से जब ये सुनहरा कलर हो जाएगा तो इसे हम निकाल लेंगे। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। और जो बेटर हमारा बच गया था उसको हम फ्रिज में रख देंगे, ऐसे ही एक हफ्ते तक वो ख़राब नहीं होता है। तो जब भी हमें बनाना होगा तो ऐसे ही हरे मसाले काटेंगे और थोड़े से मसाले मिक्स करके आप इसको जब भी चाहें तो ताज़ा ताज़ा फ्राई करके इस तरीके से और खा सकते हैं। तो जो आधा हमने काम कर दिया है ना, तो उससे आपके kabab जो है वो ख़राब नहीं होते हैं। अगर आप उसे फ्रिज में रखते हैं एक हफ्ते तक तो फ्रीज़र में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हमने इसे तल लिया है। अब चलिए इसकी प्लेटिंग लगा देते हैं kabab की। तो कुछ प्याज के स्लाइस हमने काट लिए हैं और हरी चटनी बनाया है मैंने, वो रख दिया है यहाँ पे, आधा नींबू का टुकड़ा, लेकिन बीच में थोड़ा सा खाली जगह लग रहा है तो दो और मैंने kabab को रख दिया है। प्लेटिंग कैसी लगी मेरी आप सब कमेंट करके बताना कि कैसी मैंने kabab की प्लेट लगाई थी। तो इस तरीके से आप बहुत ही टेस्टी shami kabab बना के रख सकते हैं और खा भी सकते हैं। और जब भी बनाना हो तो अगर आपके पास गोश्त ज़्यादा हो तो ज़्यादा क्वांटिटी में बना लीजिए, और जब खाना हो तो उसमें प्याज, हरी मिर्च, थोड़ा सा अंडा और धनिया पत्ती डाल के आप इसे जब भी चाहें ताज़ा ताज़ा फ्राई करके खा सकते हैं। एक तोड़ के दिखा देती हूँ मैं। देखिए इसके रेसे कितने बढ़िया रेसेदार बन के ये kabab तैयार हुआ है। तो ये Real Shami Kabab है। तो इस तरीके से आप भी ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नींबू के रस के साथ इसे सर्व करेंगे और ऑनियन भी अगर आप चाहें तो इस तरीके से रख के इसे खा सकते हैं या चटनी में डुबो के जैसे आप चाहें खा सकते हैं। तो चलिए अब इजाज़त चाहती हूँ, फिर मिलूँगी इंशाअल्लाह दूसरी recipe के साथ। दुआओं में मुझे याद रखिएगा और मेरा साथ दीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।